नमस्कार आप देख रहे हैं टैलेंटिड इंडिया और मैं हूँ राहुल तिवारी नया साल यानि जनवरी आ चुका है और सभी लोगों ने नया साल का जश्म धुमधाम के साथ मनाया लेकिन जश्म के खत्म होने के तुरंत बाद तयारियां शुरू हो चली हैं भारत के एक समविधान लागु हुआ था जब नागरिक अपने अधिकारों के प्रति पूरी तरह से उनके हकदार हुए थे और वह दिन जब हम हमारे समविधान की प्राप्ति का जश्न दूमधाम से मनाते हैं क्या होता है इस दिन? इस दिन वैसे तो कई सारे आविजन होते हैं देश प्रेम की एक अलग अनूठी बिसाल पेश की जाती है लेकिन इसके साथ ही सरकार और सरकार से जुड़े विभाग अपने विभन्य योजनाओ को जनता के सांदैं पेश करती हैं ऐसी योजनाओं जो लोगों के लिए हिद्सकारी है लोगों के लिए उपयोगी है और लोगों को इनके बारे में जानना जरूरी होता है उन्हीं योजनाओं को चरकार के उन कामों को हम 26 जनवरी के परेड में जहाकी के रूप में जरूर देखते हैं सरकार इन जहाकियों के माध्यम से एक गहरा साथी शुपी देती है लेकिन इस बार 26 जनवरी की परेड में शामिल होने वाली इन जहाकियों को लेकर एक विवाद शुरू हो गया है विवाद इस बात का कि वे सरकारें जो भाजपा की नहीं है जैसे प्रदेश जहां पर भाजपा की सरकार नहीं है उन्होंने आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार ने 26 जनवरी की परेड में उनके शाकियों को शामिल नहीं किया कारण एक ही दिया जा रहा है कि इसके पीछे राजनीतिक अदावत है जिसे अब केंद्र सरकार खुल कर जाहिर कर रही है किसने आरोप लगाया? आरोप लगाया है पश्रिम मंगाल और महराश्ट ने जहापर टीमसी और शिव सेना की सरकार है कौन करता है इन प्रस्ताओं को पारित? दरसल जो भी जहां की 26 जनवरी के परेड में शामिल होनी है उसके लिए रक्षा मंत्रा लए सभी प्रदेशों से आवेदन मंगवाता है ये आवेदन एक एक से ज्यादा भी हो सकते हैं इस बार क्या हुआ सभी राज्जों ने आवेदन तो दिये लेकिन इन आवेदनों में से महराश्टर का आवेदन एक तारीख को और दो जनवरी को पश्रिम मंगाल का आवेदन खरिस कर दिया गया इसके बाद महराश्टर की शिवसेना सरकार और पशिव मंगाल की टीम से सरकार के निशाने पर किंद्र सरकार है आरोप लगातार लगाय जा रहे हैं कि सरकार चाहती ही नहीं कि उनकी जहाकिया परेड में शामिल की जाए और इसीलिए इन जहाकियों को मौका नहीं दिया गया वही रक्षा मंतराली का ऐसá कहना है कि उनके पास लगातार प्रस्ताओं तो कई सारे आ रहे हैं लेकिन सबी प्रस्ताओं को जहाकियों में शामिल नहीं किया जा सकता जहाकी के लिए समय सीमा का भी खयाल रखा जाता है और इसी लिए इतने सारे प्रस्तावों में से कुछ ही प्रस्ताव मन्जूर किया जाते हैं इस बार रक्षा मंतराले को 57 प्रविष्टियां जहाकीयों के लिए बिली थी परिपुरा अरुनाचल प्रदेश शामिल है इन नौ राज्यों में से चार राज्यों में गयर बीजेपी की सरकार है जबकि पाँच राज्यों में बीजेपी और उनके सहियों की दलों की भी सरकारे हैं लेकिन बाउजुआ कि इन सभी को इस बार गंतत्र दिवस की परेड मे जाक्यार शामिल करने का मौका नहीं मिलेगा अब उस विशाय पर चर्चा करते हैं जिस विशाय के साथ इन सरकारों ने अपनी प्रविष्टियां के इंदर सरकार को भेजी थी महाराष्टर सरकार ने इस बार 4 जाक्यों के प्रस्ताव के इंदर को भेजे थे इन जाक्यों में महाराष्ट में थेटर की 175 सालों का सफर दूसरा विशय था नौसेनिक वेड़े की 350 विवर्षगाट जिसे मराठा शासक कनहुजी अंगरे ने शुरू किया था तीसरा प्रस्ताव था पारंपरिक वेश भूशा का जो महाराष्ट का प्रतीक है और आखिरी प्रताव था गीतरामायन का महाराष्ट के इन चारों प्रताव में प्रताव का दूवारा चात्राओं के लिए शुरू कि गई सकी तो आरथिक तौर पर पिछड़े परिवारों के लिए शुरू कि गई है ताकि वे अपने बच्ची ओको शिक्षित कर सके और उनकी शादी बालिक होने पर ही कर सके अब जब प्रस्ताव मन्जूर नहीं हुआ तो नेताओं ने केंदर सरकार पर आरोप लगाना भी शुरू कर दिया है उपसे ना कि नेता संजे राउत ने इस मसले पर कहा कि महराश्टो सरकार को ज्यादातर बार अपनी जहाकी के लिए अवर्ड मिले है इस बार ऐसा क्या हुआ कि महराश्टो और बंगाल को शामिल नहीं किया गया है दोनों ही राज्यों में बीजेपी की सरकार नहीं है क्या यही कारण है मही अनसेपी की नेता सुप्रिया सुले ने भी इस मसले पर केंद्र सरकार को घेरा उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार पक्षपाती तरीके से बरताओ कर रही है जिन राज्यों में विपक्षी पार्टियों के सरकारे हैं उनके साथ सोतेला व्यवहार किया जा रहा है नहीं त्रणून कॉंग्रिस की नेता मदन बिश्रा ने भी इस मसले पर बीजेपी सरकार पर निशाना सा था उन्होंने कहा कि बंगाल के लिए नया नहीं है दिल्ली को बंगाल से डर लगता है वे दिल्ली में बंगाल की जहांकियों को रद्द कर सकते हैं बंगाल में NRC और CA को बंगाल रिद्ध कर देगा। कुल मिलाकर 26 जनवरी की परेड में निकलने वाली जहांकियों पर भी अब सियासत शुरू हो गई है। सियासत कहा जाकर थमती है, इसका अंदाजा तो किसी को नहीं है। लेकिन यह ताय है कि जब तक 26 जनवरी खरीब आती रहेगी, इस मसलिप और राजनिती और भी तेज होती रहेगी। अगर आपको हमारे वीडियोज पसंद आएं तो प्लीज लाइक करें, सस्क्राइब करें और शेयर करें।